हेलो दोस्तो मैं हूँ आपका अपने संस्कारिस में सामने अपने हैं और ये स्विफ्ट का आप क्या समझे रहे हैं कौन सा वैरेंट हो सकता है वाई जिसके लिए हमारा चैनल फेमस है वही है साइड के वील्स को देखकर आप पहचान गए होंगे ये है अपने पास इसका बेस मॉडल वैसे तो मैं हमेशा से बेस मॉडल ही पहले लेकर आता हूँ लेकिन इस बेस मॉडल को लाने में अलग ही लेवल की मुझे खुशी हो रही है रीजन है अब ये बेस मॉडल बेस मॉडल जैसा बिलकुल नहीं रहा पहले जो स्विफ्ट आती थी पिछली जनरेशन आती थी उसके बेस मॉडल में आपको बाकी चीज़ तो छोड़ो फ्रेंट की भी पावर विंडो नी मिलती थी बिल्कुल कोरी गाड़ी होती थी वो लिटरली बेस मॉडल लगता था लेकिन अब एरीना की ये स्विफ्ट हो चुकी है नेक्सा वाले बिल्कुल डर रहे हैं मतलब नेक्सा में जो बेसिक फीचर आते हैं वो इसमें डाल दी हैं इतनी वैल्ली फॉर मनी आप हो जा रही है कहने ही क्या एक एक करके सारी चीज़ दिखाने वाला हूँ स्विफ्ट के बेस मॉडल एलेक्साई में आपको क्या-क्या नए फीचर मिल रहे हैं इस शांदार से लुक के अलावा सबसे पहले तो जैसे ही आप सामने से इसे देख रहे हो जो पहले स्विफ्ट नाम सुनते ही हमारे मन में आता हो ना स्पोर्टी केरक्टर वो चीज़ अब केवल परफॉर्मेंस बगएरा में नहीं रही अब यहां पर आपको लुक में भी मिल रही है देख रहे हो चीज़े शार्फ हो चुकी है आप यहां देखो हैड्लैंप पूरी तरह से जो लोग बाहर से करवाते थे करोल वाह में जाके करवाते थे वह कंपनी ने करके बेस मॉडल में मिल रहा है उसके सब यहां पर आपको मिल जाता है क्रोम यह है इंडिकेटर और यह हो गया पाइलेट लैंप नीचे आपको इस तरह का कावल मिल जा रहा है अलाकि इसमें कोई भी फॉग लांच कर दिया है फॉग लैंप और इसके लिए स्पेशल बनाए है एलीडी वाले बिलकुल वाइट एलीडी मस छोटे छोटे से क्यूर से और सबसे वड़िया चीज देखो बेस मॉडल में ही आपको यहां पर ग्रिल मिल रही है कंप्लीट ग्लॉसी ब्लैक पाई हाइडरो डिप बगार आगा जहारी खतम देख रहे हो बेस मॉडल है यह उस दिल आने वाली बातचीत हो रही है आते हैं इसके साइट प्रोफाइल की तरफ तो यह कुछ साइड से गाड़ी आप यह देखो इसकी शोल्डर लाइन यहां से यह पूरा बोनट घूम के ऐसे चली जा रही है और यह पीछे भी जा रही है मतलब 360 डिगरी में यह इसकी शो आप मोडल वाला अच्छा लगे चाहे चोड़े चोड़े जो करेक्टर यह प्ले करती है वह वाले इसमें लगवाते हैं जब अर्दस लुक देती है और वही चीज होने वाली यह फिर से बात करें इसके सेक्शन की है साइस की तो वह आपको पहले की तरह मिल रहा है 165 असी फैंडर पर इंडिकेटर पहचान है पूरी यहां पर आजाता है मिरर पर तो बिल्कुल यह भी आपका खर्चा खाएंगे क्योंकि जो भी बेस मोडल लेता है इसको चेंज ही कराता है यह बाहर से ही अड़ेस्ट होते हैं अंदर से नहीं होते ठीक है बाकी डोर हैंडल ब्ल 250 mm और सबसे बड़ी चीज सबसे अच्छी चीज ग्राउन क्लेरंस ग्राउन क्लेरंस पहले से जादा हो चुका है बाई मुझे तो यह 175 mm से कम नहीं लग रहा पहले 163 आता था बहुत लोग कहते थे यार आगे से लगती है गाड़ी लेकिन अब नॉर्मल 170 आता उससे भी ज यहां से और ज्यादा नीचे हो जाती थी तो उसको भी अब सस्पेंशन ट्रेवल को बढ़ा दिया है मोटा मोटा 26 mm 26 mm क्या बात है चीज़े जो प्रैक्टिकल थी मतलब डिजाइन वाली तो करी-करी चेंग है और ज्यादा हुआ मच गया है लेकिन जो प्रैक्टिकल चीज रुपे खर्च करके लगवाते थे ऊपर से बाहर से इंपोर्ट करवाते थे थाई लेकिन अब यह कंपनी नहीं कर दिया और इस बेस मॉडल में ही जैसे ही आप लैंप जलाओ अरे जलाई देता हूं ना देर क्या करें हम यह देखो जैसे ही हम जलाते हैं तो यह अपने इस के साथ साथ जो अपना रिवर्स लैंप हो गया है इंडिकेटर यहां पर है यह दोनों के दोनों अपने हैलो जनी है बाकि अगर पीछे के अपने सेंसर की बात कर रहे अच्छे चीज़ है मारूती कॉस्ट कटिंग नहीं कर दी कई कंपनियों ने दो ही दो सेंसर कर दिया है लेकिन मारूती आज भी एक, दो, तीन, चार चार रिवर्स पार्किंग सेंसर यूज़ कर रही है पीछे कोई भी बैजिंग नहीं है अपने वैरियंट की यहां पर आपको सुर्फ लिखा मिलता है उसके साथ साथ यहां हो गया अपना लोगो सुजू की का यह है पूरा का यहां चार खेल बेस मौडल में भी आपको मिल जाता है क्या वह इवाई ऑपना अन्टेन लग जागा जो की अंदर रखा हुआ है और्के डिवोट होगा यह HIS पूरा का पूरा लुक क्या मस ता रही है न देखो शानदार तो यह हो गई बाहर बार से पूरी गाड़ी चेंज़ आपको बताई दिये यहाँ पर अगर बात करें फ्यूल फिलर कैप की तो इसमें डल जाएगा अपना 37 लिटर तेल जो कि पहले की तरह ही है चलो बाई बाहर यहाँ पर आजा आप अंदर टेंप्रेशर पहुंच चुका है 40 डिगरी के पार ऐसे में चाहिए होती है अपनको कूली कूली वाली फीलिंग और वह आपको आपकी गाड़ी में देगा इन्वाल्वन का स्प्लैश पर्फियूम वह इतना वर्सिटाइल सा प्रॉडक्ट है आप इसको अपने कपोडर में लगा दोगे और बास यह आपको जैसे दर्वाजा खोलोगे ना हर बार एक ब्लास फील कराएगा बिल्कुल कूलींग फेक्ट वाला फ्रेग्रेंस में है ऐसी ताजगी इसके और उसके साथ बढ़िया चीज क्या है पैकिंग इतनी प्यारी स कोई टेंशन नहीं है फैलने बगारा की और लंबा इतना चलता है कि आपके गाड़ी में दो से तीन महीने तक वैसी पहले दिन वाली ताजगी बना के रखेगा डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रखका है हमाँ जाके संसकारी अपने भाई के नाम का कूपन कोड लगा हो सोल पकड़ो बिल्कुल बेस मोडल में भी आपको सॉफ्ट टच मिल रहा है यह पूरा का पूरा फैब्रिक है उसके लाबद चारो की चारो पावर विंडो मैं क्या बता रहूं आपको पिछली जनरेशन में कुछ नहीं आता था कि टू हो जाब बंद कुछ नहीं आता था पर ना और अब आपको मिल रही चारो की चारो पावर विंडो और वह भी ड्राइवर साइड आटो आप आप आटो डाउन है यहां से आप सेंट्राइव कर सकते हो क्यों कि अपनी चावी है वह भी आ गई है सेंट्रल लॉकिंग के साथ यह देखो यह नहीं होता था पहले अब भी सिंपल होती दोनों के दोनों रिमोट की है यह गई अपनी लॉक यह अपनी लॉक क्या बात है बेसिक फीचर सारे डाल दी है इसको इपर आखते हैं और नीचे आपको वही बॉटल होड़र साथ में अपने जो मैप आपकेट अब मिल जाती है इस पीकर ग्रिल एक पहले भी स्विफ्ट की सेट अच्छी होती थी यार कभी भी ड्राइवर जो बैठा होता था वो शिकायत ही नहीं करता था कि अनकमफटेबल लग रहा है यह कुछ है सैट होता था ममला वही चीज यहां पर है यह देखो बड़ी अंटर थाई सपोर्ट चोड़ाई बोस्ट पूरे लाने हैं जो भी बेसिक रिक्वाइरमेंट है एजनसी की पूरी की पूरी करनी है इसी लिए इसमें आपको चैरबेक स्टेंडर मिल रहे हैं जो ब्रेकिंग सेफ्टी वाले तो बताई दिये मैंने आपको फीचर ना वह भी जरूरी है यह जरूरी है तो यह हो गया और आपना एक दो साथ में दो करटें साथ में ढोगे फ्रिंटल इंप्वाइच यह हो गया कोई भी सीथर ज़स्में आपको नहीं मिल रहा है ड्रेस अपने फ्रन्ट वाले एड़स्ट में चलो भाई अब इसमें बैठ जाते हैं और बैठ के दिखाते हैं आपको अंदर के दिखा यह आपको दिखा यहाँ पर अपना डाइल पहले आपको यह दोनों रिंग्ग जैसे दिखते थे मतलब नहीं अब तैको आपको थोड़ा सा बाहर निकला हूँ मतलब 3D effect के साथ दिख रहा है और टैको आ चुका है सबसे पहले तो खुशिया मना हो इसी चीज़ की कि टैको मीटर बेस मॉडल में आ चुका है ठीक होगे यहां टैको हुआ यहां स्प्लीडो मीटर रेड इंसर्ट्स आपको मिल जाते हैं किस चीज़ के को क्या करा है हमने कि आवाज पहले की तरफ बिल्कुल नहीं है ठीक है लेकिन एंजिन चेंज हो चुका है इंजिन भी बदल चुका है अब आ चुका है इसमें थ्री सिलेंडर से जज्मत करना क्योंकि जब उसकी में खूमियां बताऊंगा तब आप खुद कहोंगे कि अरे वाँ भाई वाई बताऊंगा अब गाड़ी स्टार्ट हो चुकी एसी चल रहा है कोई नहीं कहा सकता कि यह थ्री सिलेंडर इंजन है बहुत लिमिटेड जगाए होंगी बहुत लिमिटेड टाइम के लिए जहां आपको फील कराएगा लेकिन उसके अलावा बिल्कुल प्यॉर वैस ही है रिफाइनमेंट एक नंबर सेरिंग वील की बात कर लेता है तो यह हो गया और बस टिल्ट है टैलिसको पिक नहीं है उसके लावा हैडलम का स्टॉक यह है वाइपर का स्टॉक यह है उसके अलावा यहां पर देखते हैं तो आपको ट्रेक्शन कंट्रोल ऑन अफ करने के लिए मिल गया और यह है यहां पर आजाएं तो आपको कुछ नहीं मिल रहा रिजन है बेस मॉटल है यार अपनी मर्जी का लगवा और जब इस यह जीजद देखिके काऊगे बिल्कुल बलेन वहार यह तो ओटमाटिक लायमेट कंट्रोल बिल्कुल देखने में वही है लेकिनी ऑटमाटिक ॉलाइक कंट्रोल नहीं है अब आ चुका है डिजिटाल एसी भाई सारी चीजे आपको बटन्स में हैं पर कितना है 28 जगरी 29 जगरी 30 जगरी आपको इस तरह के बटन मिल रहे हैं और यहां पर आपको मिल रहा है पंखा मतलब ब्लोवर बास आटोमेटिक नहीं है लेकिन डिजिटालेस यह देखने बड़ा खुबसूरत लग रहा है सबसे बड़िया फिचर मैक से सी सीधा यहां ब मतलब आपने यह चीज देखी हुंडे की गाडियों में देखिए किसमें वर्ना की बात कर रहा हूं मैं पूरा का पूरा जो यह अपना यह पूरा कंसोल है यह ड्राइवर की साइड अब यह इसमें भी कर दिया देखो पहले बिल्कुल सामने सीधा रहता था था ना वो ची कोई भी इसमें जोगर है वो day night वाल एड्जस्मेंट नहीं है उसके अलावा लैम्प हो गई यहां पर कुछ नहीं है और यहां पर यहां पर भी इकश नहीं है यहां पर आपको ABC पैडल में रहे हैं क्लाच लाइट है बहुत जाबा बाकी टैट पैडल ही हो गया अब क्या करें और हां यह देखो यह वाले लीवर भी अपने यहां आ चुगा है ठीक कोई भी नीचे वीचे से नहीं यहीं से होगा चाहे अपना बोनट हो चाहे अपना फ्यूल लेड चलो इसको बंद करते हैं अपने और आप दिखाता हूं आपको पीछे का माहौल अब तो भाई सेंटर लॉकिंग वाला सीन है यह देखो यह है पीछे का ट्रिम पीछे आपको कोई भी सॉफ्टच नहीं मिल रहा हाट प्लास्टिक है लेकिन प्वार विंडों का यहां हो गया बाकि स्पीकर ग्रेल बॉटल होल्डर इसमें भी है आज आते हैं सीट पे बढ़िया यहां पर बॉटल होल्डर है कोई भी रियर के इसी बैंड नहीं मिलेगा लेकिन सिर्फ बेस मॉडल में नहीं मिलेगा मतलब इससे ऊपर जाओगे जो टॉप के दो वैरियंट है उनमें आपको रियर का इसी बैंड भी मिलने वाला है ठीक है बागी अंटर था सिर्फ बैल्ट है और पांचों के लिए ही रिमाइंडर भी है क्योंकि यह भी है नौम अब सेफ्टी के लिए जो भी भाई पांस्टार चार सार जो भी लेकर आने है ना उसके लिए क्रैसर रेटिंग के लिए और वह आपको मिल गया है चलो अब इसके अलावा देखो क्या अब यहां पर भी रिक्वेस्ट सेंसर दे दिया है यह देखो ठीक है आ जाते हैं यहां तो बूट स्पेस पहले की तरह यह सफीशेंट है इस कटेगरी के लिए सेग्मेंट के लिए 268 लिटर का आपको मिल जाता है यहां पर कोई पार्सल ट्रे नहीं है अगर हम बात करेंगे इसकी तो आपको सेम ही मिलना यार 158 14 चलो और अगर पूरा का पूरा और ज्यादा स्पेस बढ़ाना तो फोल्ड कर सकते कंप्लेट अब बात आती है कि यहां की जो चीज चेंज भी है उन्हीं की दो बात हैंगी यह देखा यह मिल रहा है आपको यहां पर देखो इसके लिए पुरा कपड़ा पड़ा सैट क रखा है लेकिन साइलेंट बहुत है यह बिलकुल नया जैड़ सीरीज का अब तक के सीरीज आप देखते थे हैं आपको मिल रहा है जैड़ सीरीज और इसको एक बार करते हैं, अब आप कहोगे भाई, थ्री सिलेंडर इंजन देने से फायदा क्या हुआ, तो फायदा अब सुन लो, पहले इसकी माइलेज होती थी, 22.3, ठीक, लेकिन अब इसकी माइलेज हो चुकी है, 25.74, मतलब आप समझो करीब करीब 12 से 15 परसेंट का ग्र करती है, और वो चीज़ में मिलने वाली है, इतने शांदार लुक्स तो होई चुके है, और बेस मॉडल में ये सारे फीचर आपको दे दिया, कमपनी ने कहने ही क्या, जो चीज़ डिमांड थी, वो दे दिया, से दे दिया, कमपनी ने कहा दिया, 25-30 किलो तो वजन भी बढ क्या बाढ़ है, घाड़ी, आपको कैसे लगा है, वीडियो की बताना सबस्क्राइब करना सब्सक्राइब करना है, शाय चैनल को जाए